हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों, भारत सरकार रक्षा मंत्रालय ECHS की तरफ से 400 प्लस वैकेंसी आ चुकी है। प्यारे दोस्तों, सितंबर के महीने में जो है एक साथ ECHS की तरफ से अलग अलग थर्टीन वैकेंसी, थर्टीन नोटिफिकेशन आ चुका है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। आपको बताते चले, उत्तर प्रदेश से काफ़ी अच्छी वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। बाकी पूरे भारत से जो है अलग अलग जगहों से यहाँ पे वैकेंसी है। पूरे भारत से आप लोग फॉर्म भी यहाँ पे अप्लाई कर पाओगे। बस इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू के बेस पर ही आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। ऊपर आप लोग देखिए ECHS नर्स भर्ती 2024। दोस्तों, ECHS की तरफ से 400 plus vacancy, nursing assistant, medical officer, महिला अटेंडेंट, सफाई वाला, फार्मासिस्ट, इसके अलावा बहुत सारे पोजीशन पर एक साथ तेरह नोटिफिकेशन आ चुका है। काफ़ी अच्छी वैकेंसी भारत सरकार रक्षा मंत्रालय के तहत वैकेंसी है। आप लोग जो हैं सितंबर के महीने तक फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे। इसके बाद आप लोगों का कुछ भर्तियां का जो इंटरव्यू है इसी महीने सितंबर में होगा और कुछ जो इंटरव्यू है अक्टूबर में होगा। तो 15 अक्टूबर तक जो है सभी इंटरव्यू यहाँ पे होने वाले हैं। तो चलिए आपको लेके चलते हैं सबसे पहले ECHS के ऑफिशियल वेबसाइट पर, बात करेंगे कैसे फॉर्म भरना है और कहाँ कहाँ से वैकेंसी निकाली गई है, कितनी वैकेंसी निकाली गई है, सैलरी कितनी मिलेगी, क्वालिफिकेशन क्या होगी और किस एड्रेस पर आपको फॉर्म भर के भेजना है और इंटरव्यू कब होगा। ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको इस भर्ती के बारे में देने वाले हैं। चलिए चलते हैं वेबसाइट पर। तो दोस्तों, आपको जाना है गूगल पर, ECHS की वेबसाइट पर जाना है। यहाँ पे देखिए ECHS की वेबसाइट है, बिल्कुल ऑफिशियल गवर्नमेंट की वेबसाइट है। यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट का ऑप्शन है, इस पे ही आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे नई पेज ओपन हो जाएगी। यहाँ पे देखिए vacancies for contractual appointments, click here to download application form. दोस्तों, जब आप लोग फॉर्म भरोगे ऑफलाइन मोड में आपको फॉर्म भरना है, तो एप्लीकेशन फॉर्म जो है, ये जो रेड कलर है, इस पर आप लोग क्लिक करके एप्लीकेशन फॉर्म को जो है डाउनलोड करके सारे डॉक्यूमेंट्स अटैच करके बाई पोस्ट आप लोगों को फॉर्म भर के भेजना है। किस एड्रेस पर भेजना है अभी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले देखिए अहमदाबाद से वैकेंसी निकाली गई है, यानी अहमदाबाद गुजरात से यहाँ पे वैकेंसी है और 11 सितंबर तक आप लोग फॉर्म भर सकते हो। इंटरव्यू की जानकारी बाद में दी जाएगी। यहाँ पे employment of a contractual staff for ECHS polyclinic. तो दोस्तों ECHS polyclinic से ये वैकेंसी है। अलग अलग पॉलीक्लिनिक से जो वैकेंसी निकाली गई है। ऊपर देखिए, government of India, ministry of defence, ex serviceman contributory healthscheme. तो दोस्तों गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, भारत सरकार, रक्षा मंत्रालय, ECHS की तरफ से station headquarter ECHS cell Ajmer. तो ECHS Ajmer से जो है वैकेंसी यहाँ पे रिलीज कर दी गई है, आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे देखोगे तो OIC polyclinic की वैकेंसी है, एक वैकेंसी है, इसमें पाँच साल का एक्सपीरियंस चाहिए, पचहत्तर हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी। लैब टेक्नीशियन की वैकेंसी है, B M L T, D M L T plus तीन साल का एक्सपीरियंस है तो आप लोग फॉर्म भर सकती हो, एक ही वैकेंसी है, ऑल कैटेगरी फॉर्म भर सकते हैं, अट्ठाईस हज़ार सौ रुपये सैलरी मिलेगी। आगे देखते हैं, फार्मासिस्ट की वैकेंसी है, एक ही वैकेंसी है, बट ऑल कैटेगरी फॉर्म भर सकते हैं, अट्ठाईस हज़ार सौ रुपये सैलरी मिलेगी। बी फार्मा का रखे हो या फिर आपने डी फार्मा का रखा है और तीन साल का एक्सपीरियंस है, आप लोग फॉर्म भर पाएंगे। नर्सिंग असिस्टेंट की वैकेंसी है, नर्सिंग असिस्टेंट में जो है बीएससी नर्सिंग, जीएनएम जो है प्लस पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो आप लोग फॉर्म भरिएगा, अट्ठाईस हज़ार सौ रुपये सैलरी मिलेगी। डेंटल हाइजीनिस्ट की यहाँ पे वैकेंसी, इसमें डिप्लोमा होल्डर जो कि डेंटल हाइजीनिस्ट से अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है या फिर डीएच या फिर डोरा कोर्स, डोरा कोर्स कर रखे हो फॉर्म भर सकते हो। बाकी डेंटल लेबोरेटरी में पाँच साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे होना चाहिए और नर्सिंग असिस्टेंट के पास कम से कम पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी आप लोग फॉर्म भर पाओगे। देखोगे तो यहाँ पे मोबाइल नंबर भी दिया गया है, कोई प्रॉब्लम हो रही है आप लोग इनसे संपर्क कर सकते हो, ईमेल आईडी भी दिया गया है। बाकी ग्यारह सितंबर तक जो है आप लोग फॉर्म भर सकते हो। यहाँ पे देखिए O I C station headquarter ECHS cell Ajmer के लिए आप लोग फॉर्म भर सकते हो। इसके बाद आप लोगों का सितंबर में ही इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू की जानकारी आपको एसएमएस के थ्रू, टेलीफोन के थ्रू, ईमेल के थ्रू बताई जाएगी और फिर आपका इंटरव्यू होगा और इसी बेस पर आपका सिलेक्शन यहाँ पे होने वाला है। अब आगे देखिए, इलाहाबाद से वैकेंसी नहीं है, लेकिन बरेली से वैकेंसी काफ़ी अच्छी है। नीचे आइए देखिए बरेली, बरेली उत्तर प्रदेश से वैकेंसी है और बरेली से जो है एक दो तीन एक साथ यहाँ पे बरेली से तीन वैकेंसी निकाली गई है। एक के लिए आप लोग इक्कीस सितंबर तक फॉर्म भर सकते हो, दूसरे के लिए सात सितंबर तक फॉर्म भर सकते हो और तीसरे के लिए आप लोग पाँच सितंबर तक फॉर्म भर सकते हो। यहाँ पे देखोगे तो नंबर वन एम्प्लॉयमेंट पीडीएफ हम लोग देखते हैं। Government of India, ministry of defence, ex serviceman contributory healthscheme ECHS Agra. ये दोस्तों स्टेशन हेडक्वार्टर आगरा है और कहाँ कहाँ से वैकेंसी है तो पॉलीक्लिनिक आगरा, एटा, मैनपुरी, फिरोजाबाद से वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। इलेवन मंथ के लिए वैकेंसी है, लेकिन आपकी जो ड्यूरेशन है इसे बढ़ा दी जाएगी अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी होगी। बाकी संविदा पर वैकेंसी है, OIC की यहाँ पे वैकेंसी है, मेडिकल ऑफिसर एमबीबीएस की यहाँ पे वैकेंसी है और इसमें अगर देखोगे तो मेडिकल ऑफिसर एमबीबीएस बिल्कुल फ्रेशर फॉर्म भर सकते हैं। आगरा के लिए दो वैकेंसी है, एटा के लिए वैकेंसी नहीं है, मैनपुरी के लिए एक वैकेंसी है, पचहत्तर हज़ार रुपये सैलरी दी जाएगी।
लैब टेक्नीशियन की वैकेंसी, इसमें डीएमएलटी फॉर्म भर सकते हैं और डेंटल ऑफिसर बीडीएस यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं। लैब टेक्नीशियन की यहाँ पे वैकेंसी है, बीएससी एमएलटी अप्लाई कर पाएंगे, डीएमएलटी यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे और बिल्कुल फ्रेशर यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं। एक वैकेंसी आगरा के लिए है और एक वैकेंसी एटा के लिए है। अट्ठाईस हज़ार सौ रुपये संविदा पर सैलरी दी जाएगी। नर्सिंग असिस्टेंट की यहाँ पे वैकेंसी है और नर्सिंग असिस्टेंट में जो है जीएनएम फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, बिल्कुल फ्रेशर यहाँ पे फॉर्म भर पाएंगे। दो वैकेंसी नहीं, यहाँ पे अगर देखोगे तो दो वैकेंसी आगरा के लिए, एक वैकेंसी एटा के लिए और मैनपुरी के लिए दो वैकेंसी है, टोटल फाइव वैकेंसी है। अट्ठाईस हज़ार रुपये, अट्ठाईस हज़ार सौ रुपये सैलरी दी जाएगी। फार्मासिस्ट की बात करते हैं तो यहाँ पे बी फार्मा, डी फार्मा बिल्कुल फ्रेशर फॉर्म भर सकते हैं, अट्ठाईस हज़ार सौ रुपये सैलरी मिलेगी और एटा के लिए एक ही वैकेंसी है। डेंटल हाइजीनिस्ट की यहाँ पे वैकेंसी है, पियोन की वैकेंसी, चौकीदार की वैकेंसी और फीमेल अटेंडेंट की यहाँ पे वैकेंसी है और एम्बुलेंस ड्राइवर की भी वैकेंसी है, आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे। अगर हम बात करते हैं तो आगरा के लिए ग्यारह वैकेंसियाँ हैं, एटा के लिए सात वैकेंसियाँ हैं, फिरोजाबाद के लिए दो वैकेंसी है और मैनपुरी के लिए सिक्स वैकेंसी है। और ये दोस्तों बरेली से यहाँ पे निकाली गई है। आप लोग देखोगे इक्कीस सितंबर तक O I C E C H S L station headquarter Agra two eight two double zero one इस एड्रेस पर इक्कीस सितंबर तक फॉर्म भर के भेज सकते हो। इसके बाद पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को जो है आप लोगों का सुबह नौ बजे इंटरव्यू होगा और इसी इंटरव्यू के बेस पर आपका सिलेक्शन यहाँ पे होने वाला है। क्लियर है, यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हो। इक्कीस सितंबर तक फॉर्म भर सकते हो, पंद्रह अक्टूबर को जो है आप लोगों का इंटरव्यू होगा। चलिए दूसरा नंबर देखते हैं, ये भी बरेली से ही वैकेंसी है, लेकिन अब कहाँ से किस पॉलीक्लिनिक से वैकेंसी है देख लो। हल्द्वानी से है और रुद्रपुर से वैकेंसी है और एक कलर की यहाँ पे वैकेंसी है। और इसके लिए अगर आप लोग देखोगे तो बारह सितंबर तक आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे। बारह सितंबर को आप लोगों का इंटरव्यू होगा और सात सितंबर तक फॉर्म भर सकती हो। बाकी नंबर थर्ड वैकेंसी पाँच सितंबर तक आप लोग फॉर्म भर सकते हो और उन्नीस और बीस सितंबर को जो है इसका इंटरव्यू होगा। नंबर थर्ड वैकेंसी आप लोग देख लो। ये भी यहाँ पे देखोगे तो government of India ministry of defence ex service man Meerut से वैकेंसी है। और मेरठ में जो है आप लोग देखोगे तो मेडिकल ऑफिसर की वैकेंसी है और मेरठ में जो है सात वैकेंसी है, मुजफ्फरनगर में दो वैकेंसी है और बागपत में दो वैकेंसी। डेंटल ऑफिसर बीडीएस की यहाँ पे एक वैकेंसी है मेरठ के लिए और एक वैकेंसी है मुजफ्फर, मुजफ्फरपुर के लिए है, सॉरी मुजफ्फरनगर के लिए है। और नर्सिंग असिस्टेंट की वैकेंसी है, इसमें जीएनएम जो है फॉर्म भर सकते हैं। एक वैकेंसी मेरठ के लिए, एक वैकेंसी मुजफ्फरनगर के लिए, एक वैकेंसी बिजनौर के लिए, एक वैकेंसी बागपत के लिए। अट्ठाईस हज़ार सौ रुपये सैलरी मिलेगी। और डेंटल हाइजीनिस्ट की यहाँ पे वैकेंसी है, फार्मासिस्ट की वैकेंसी है, लैब टेक्नीशियन की वैकेंसी, रेडियोग्राफर की वैकेंसी है, आईटी नेटवर्क टेक्नीशियन की वैकेंसी, कलर की यहाँ पे वैकेंसी, ड्राइवर की वैकेंसी, चौकीदार की वैकेंसी, सफाई वाला की वैकेंसी है।
और ये सभी वैकेंसी आप प्यारे दोस्तों मेरठ के लिए है, मुजफ्फरनगर के लिए है, बिजनौर के लिए है और बागपत के लिए है। तो उत्तर प्रदेश से काफ़ी अच्छी vacancy ECHS रक्षा मंत्रालय की तरफ से संविदा पर निकाली गई है। इसके लिए आप लोग 5 सितंबर तक फॉर्म भर सकते हो और फिर 19 और 20 सितंबर को जो है आप लोगों का इंटरव्यू यहाँ पे होने वाला है। इसके बाद आप लोग बैक आइए और फिर देखिए, अभी मैं बता दूंगा कहाँ कहाँ से वैकेंसी है, उसी के बेस पर आप लोग वैकेंसी को देख लेना और फिर फॉर्म भर लेना। चेन्नई से वैकेंसी है और 4 सितंबर तक फॉर्म भर सकते हो। इंटरव्यू की जानकारी बाद में बताई जाएगी। कोयम्बटूर से 5 सितंबर तक आप लोग फॉर्म भर सकते हो। इसका इंटरव्यू जो है 18 और 19 सितंबर को होगा। इसके बाद नंबर 10 देखिए देहरादून, देहरादून से वैकेंसी यहाँ पे नहीं है। गुवाहाटी से यहाँ पे वैकेंसी नहीं है। और इसके बाद अगर हम बात करते हैं हिसार, तो हिसार से वैकेंसी है 10 सितंबर तक आप लोग फॉर्म भर सकते हो। इंटरव्यू की जानकारी बाद में दी जाएगी। इसके बाद हैदराबाद, जबलपुर, जबलपुर से वैकेंसी है 3 सितंबर तक फॉर्म भर सकते हो। 10 सितंबर को आप लोगों का इंटरव्यू होगा और इसी बेस पर आपका सिलेक्शन यहाँ पे होने वाला है। इसके बाद नीचे आइए जयपुर, जयपुर से वैकेंसी नहीं है, जालंधर से वैकेंसी है और जालंधर के लिए आप लोग 3 सितंबर तक फॉर्म भर सकते हो। 10 सितंबर को जो है आप लोगों का इंटरव्यू होगा। इसके बाद जो है जम्मू, जम्मू से वैकेंसी नहीं है, कोची से भी यहाँ पे वैकेंसी नहीं है, कोलकाता से वैकेंसी है और कोलकाता के लिए आप लोग 14 सितंबर तक फॉर्म भर सकते हो। 17 सितंबर को आप लोगों का इंटरव्यू होगा और इसी बेस पर आपका सिलेक्शन होने वाला है। इसके बाद नीचे आइए लखनऊ, लखनऊ से वैकेंसी नहीं है, मुंबई से वैकेंसी यहाँ पे नहीं है और इसके बाद नागपुर से वैकेंसी नहीं है, नई दिल्ली फर्स्ट वेस्ट से जो है वैकेंसी है 26 सितंबर तक फॉर्म भर सकते हो। इंटरव्यू की जानकारी बाद में दी जाएगी। इसके बाद सेकेंड वैकेंसी है 8 सितंबर तक आप लोग फॉर्म भर सकते हो। इसका इंटरव्यू जो है 18 सितंबर 2024 को होगा। इसके बाद 24 नंबर यहाँ पे वैकेंसी नहीं है, 25 नंबर पटना, पटना के लिए वैकेंसी नहीं है और पुणे, पुणे से जो है वैकेंसी है 11 सितंबर तक आप लोग फॉर्म भर सकते हो। इंटरव्यू की जानकारी बाद में बताई जाएगी। इसके बाद यहाँ पे आप लोग नीचे आइए रांची, रांची से यहाँ पे वैकेंसी नहीं है, 28 वैकेंसी 28 में नहीं है। विशाखापत्तनम 29 नंबर पर वैकेंसी है, 20 सितंबर तक आप लोग फॉर्म भर सकते हो। इंटरव्यू की जानकारी बाद में बताई जाएगी। और 30 नंबर, 30 नंबर पर वैकेंसी यहाँ पे नहीं है। तो एक साथ 13 से लेकर 14 नोटिफिकेशन ECHS की तरफ से निकाली गई है, जो कि एक एक करके मैंने क्वालिफिकेशन की जानकारी दे दी है। बाकी आप लोग जो हैं अपना लोकेशन वाइज वैकेंसी देख लो और कितनी कितनी वैकेंसी है देख सकते हो, सैलरी कितनी मिलेगी देख लेना और किस एड्रेस पर फॉर्म भर के भेजना है आप लोग देख सकते हो। मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है। कैसा लगा अपडेट जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।